हेलो फ्रेंड वेल्कम बैक टू मैं चैनल स्वागते रुभीनास कीजन में आज हम बनाएंगे पनीर पकोड़ा जो कि बहुत ही टेस्टी है आईए इसके बनाने का तरीका दिखाते हैं यह बहुत ही आसान है पनीर का पकोड़ा हर किसी को बहुत पसंद आता है फटा फट हम इसे बनाने की तयारी कहते हैं यह राइटेंगल शेप में मैंने 200 ग्राम पनीर काट रखा है अब इसी एक बड़े बावल में हम 100 ग्राम बेसान अट करेंगे इसका एक अच्छा गोल बना लेंगे सबसे पहले मुझे इसमें रेड चिली पॉड़ा लेना है जो की वन टी स्पून है अब इसमें हाफ टी स्पून हम हल्दी लेंगे हल्दी पॉडर नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे अब खाने का सोड़ा लेंगे हाफ टी स्पून वह ना हो तो आप बेकिंग सोड़ा भी ले सकती है अब इन सभी को अच्छी तरीका से mix करके हमें एक गोल त्यार करना है। जहि कि मैने अच्छे से mix कर लिया हैसे फोड़ा थोड़ा पाणी ऐड करते हुए हमें इसका एक is smooth गोल बनाना है एप गो कि दीखए पाणी को थोड़ा थोड़ा ढलें 1 बेक डालें इतना गढ़ा आपको बेटर तीयार करना है और दिखे बिलकुल इसमें लंस नहीं है अब हम इसमें सारे पनिर थोड़ी दर केलिए रेश्ट करने के लिए रख देंगे फिर इसके बाद हमें तेल को गरम करना है तेल करीब हमारा इतना लेंगे कि इसमें करीब पकोड़े करते हुए तेल में पकॉड़े डाल लेंगे तेंगे मैरा घर्म हो चुका है, She हम देखिए करके डीप करंगे पनीर को और इस तरद से तेल में एड़ कर देगे इसी तरह हम सारे पनीर को डीप करके एक्ष्रा वेसं निकाल लेंगे तेल में एड़ कर देमें देखिए जो हमारे चैनल पर नए हैं जो हमारे वीडियो को नए देख रहे हैं उस सबसे पहले सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें लाइक जरूर करें कमेंट करके मुझे बताएंगे हमारे पकॉड़े कैसे बने हैं प्लीज मुझे पूरा वाश टाइम दे मेरे वीडियो को आधना देखें पूरा देखें मुझे अच्छा लगेगा यह पकॉड़े भी अफ्राई हो चुके हैं बिल्कुल गॉल्डन हो गये हैं यह उपर से क्रस्पी है और अंदर से बिल्कुल सौफ्ट है अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे तेल से यह देखें कितना सौफ्ट बना है उपर से क्रंची भी है अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे और इसे सौस के साथ सर्फ करेंगे पठा पठा हमारी चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें कमेंट करें जादे जादे शेयर करें थैंक्यू बाइ